नमस्कार दोस्तों, welcome back to your own channel Wealth Saga. Eighth of July 2024 Monday का दिन। लेकिन मार्केट इतनी फ्लैट थी कि इसकी कैंडल आज के दिन दिखाई भी नहीं पड़ रही है। मुझे एनलार्ज करना पड़ेगा to show you where is Nifty 50 candle existing today. लेकिन निफ्टी 50 में भले ही कोई मूवमेंट ना हुआ हो, जिस लेवल पर मार्केट में ओपनिंग हुई थी उसी लेवल पर निफ्टी 50 क्लोज हुआ, लेकिन अच्छे खासी stocks में बाइंग चल रही है। स्पेशली अगर आप पीएसयू stocks को पकड़ करके बैठे हुए हैं, अगर आप रेलवे stocks को पकड़ के बैठे हुए हैं, अगर आप डिफेंस stocks को पकड़ के बैठे हुए हैं। एक और थीम है दोस्तों जिसको कि हम लोग इसके बाद सेपरेटली स्टडी करेंगे इन द सेपरेट वीडियो, जिसमें कि एक अच्छी खासी अपसाइड आपको दिखाई पड़ सकती है till the time of budget. वो कौन सी थीम है, कौन सा stocks है जिसपे कि आपकी नजरें होनी चाहिए, we'll discuss in the next video. लेकिन इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे उन stocks में जिसमें कि बड़ी न्यूज हैं और निफ्टी 50 के चार्ट के बारे में ऑप्शन डेटा को भी स्टडी करेंगे। निफ्टी 50 के बारे में बात करें, बिल्कुल डेड 3.3 इतनी मूवमेंट हुई है आज के दिन निफ्टी 50 में पूरे दिन में। निफ्टी बैंक के बारे में बात करें तो वॉलेटिलिटी तो काफ़ी थी निफ्टी बैंक में भी, लेकिन अल्टीमेटली क्लोजिंग हुई है 234 पॉइंट्स डाउन। स्पेसिफिकली अगर आप मुझसे पूछें तो आज पीएसयू बैंक्स में थोड़ा सा प्रेशर दिखाई पड़ रहा था और एचडीएफसी बैंक के स्टॉक में भी आज के दिन माइनर सा प्रेशर था मॉर्निंग के दौरान, लेकिन अल्टीमेटली नथिंग बैड हैपेंड और HDFC bank somehow manage to recover और अल्टीमेटली मार्केट स्टेड फ्लैट। फिलहाल दोस्तों बात करें ग्लोबल मार्केट्स की, और ग्लोबल मार्केट्स में भी आपको पॉजिटिविटी ही दिखाई पड़ रही है। अगर आप बात करें यूरोपियन मार्केट्स की, पॉजिटिविटी है, डाउ जोन्स 60 पॉइंट्स के आसपास पॉजिटिव है, गिफ्ट निफ्टी भी फ्लैट ट्रेड कर रहा है but on a positive note. Out of 2300 stocks, साढ़े चौदह सौ stocks में आज के दिन प्रॉफिट बुकिंग दिखाई पड़ रही थी। एडवांसिंग stocks वर 937। अब दोस्तों आप खुद ही देखिए किन stocks में बाइंग हो रही थी। ओएनजीसी, ओएनजीसी ने अपने इंपॉर्टेंट लेवल को आज के दिन ब्रीच किया है। जिन लोगों ने ओएनजीसी के चार्ट को स्टडी नहीं किया है, I want you to study this chart, क्योंकि हमने टेलीग्राम चैनल पे आपको अपडेट किया था कि इसके चार्ट को स्टडी करिएगा। Again guys I am reiterating कि जो भी stocks मैं डिस्कस करता हूं, again this is my personal view, I may go wrong, so किसी भी स्टॉक में इन्वेस्टमेंट करने से पहले अपनी ड्यू रिसर्च डेफिनेटली करें। ITC was 2% up, HDFC Life was 2% up, Hindustan Unilever, Tata Consumers were the other top gainers. आज के दिन जो सिन stocks होते हैं, sin stocks like ITC, tobacco company हो गई, या फिर, अ, जो गैम्बलिंग stocks हो गए, डेल्टा कॉर्प, उनमें भी अच्छी खासी बाइंग दिखाई पड़ रही थी। तो ऐसा लग रहा है कि हो सकता है कुछ गवर्नमेंट उनको ऑफर कर दे इस बजट सेशन में। टॉप लूजर्स के बारे में बात करें, Divi's Lab was 3.5% down, इसके अलावा Titan was 3.5% down, BPCL, Shriram Finance, Adani Port were the other top losers. कहाँ पर आउट परफॉर्मेंस है, कहाँ पर एक ज़बरदस्त बाइंग दिखाई पड़ रही थी लास्ट वन वीक्स में, लीड कर रहा है ओएनजीसी। तो मेरे हिसाब से ओएनजीसी को डेफिनेटली स्टडी करना बनता है। आ, मेरे कहने के बावजूद भी आप स्टडी करिए।
Infosys, Wipro, HCL technology, ये तीनों के तीनों आईटी सेक्टर के स्टॉक्स में भी लास्ट एक हफ्ते में अच्छी बाइंग एक्यूमुलेशन दिखाई पड़ रहा है। And Tata Consumers is almost 5% up in the last 1 week. लेकिन पिटे कौन है? टाइटन। अब दोस्तों गोल्ड इस समय जिस प्राइस पे चल रहा है, किसकी हिम्मत पड़ेगी गोल्ड को खरीदने की? भाई मेरी हिम्मत तो नहीं है, <laughs> मेरी हिम्मत तो नहीं है कि गोल्ड का 24 कैरेट की वैल्यू इस समय 73,000 चल रही है। अगर आप 22 कैरेट जाएंगे तो समवेयर क्लोज टू 68, 69 के आसपास पड़ेगा। 68,000 फॉर 10 ग्राम ऑफ गोल्ड मेरे हिसाब से, उसमें मेकिंग चार्जेस 20-25% लगा लो तो भाई क्या बचता है कुछ। <laughs> मेरे हिसाब से it's very very costly affair and that is the reason why stocks like Titan are suffering. Shriram finance 3.5% के आसपास डाउन है। H D F C bank, Divi's lab, Adani enterprises, ये सारे के सारे लास्ट एक हफ्ते में अच्छे से धोए गए हैं। अगर हम लोग बात करें किन स्टॉक्स में एक्यूमुलेशन चल रहा है, उसमें लीड कर रहा है श्रीराम फाइनेंस। इसके अलावा Nestle industries, Nestle India, beg pardon, Asian Paints, UltraTech cement and Maruti. बहुत समय के बाद एशियन पेंट्स का यहाँ पर नंबर दिखाई पड़ा है। अदरवाइज ये सारे के सारे स्टॉक्स फिगर आउट होते रहते हैं बीच बीच में, but, uh, Asian Paints has come here after very long time. So I want you to study the chart of Asian Paints as well. फिलहाल दोस्तों निफ्टी 50 के बारे में बात करें तो ये जो कैंडल है पहली, यही कैंडल ओपनिंग थी और यहीं के पे क्लोजिंग हुई है। तो मार्केट में कोई भी ज़्यादा मूवमेंट नहीं हुआ है। अगर आप देखें तो मुश्किल से चालीस पॉइंट, चालीस पॉइंट भी ले दे के 40 पॉइंट है, अदरवाइज देखें तो मुश्किल से 10 20 25 पॉइंट में ही पूरा दिन निकल गया है। लेकिन मार्केट में वॉलेटिलिटी ज़बरदस्त है। अगर आप निफ्टी 50 के बारे में बात करें तो निफ्टी 50 ने आज के दिन लो लगाया था ऑलमोस्ट fifty two thousand, uh, two two fifty, three hundred के लेवल्स, और हाई लगाया था 52,700 लेवल्स, मतलब 350 पॉइंट का 400 पॉइंट का अपसाइड डाउनसाइड हुआ है, but closing absolutely flat but on slightly on the negative note. लेकिन यहाँ पर एक चीज़ बड़ी इंटरेस्टिंग है कि चाहे जितना भी कोशिश कर लो ये चैनल को नहीं ब्रीच कर रहा है, क्योंकि अगर चैनल के नीचे आ गया तो मामला बड़ा गंभीर हो जाएगा। सो अभी भी निफ्टी बैंक में दोस्तों कोई भी आउटलुक बियरिश या बुलिश आप नहीं कह सकते। बियरिश तब तक नहीं कह सकते जब तक कि चैनल को ब्रीच करके अंदर नहीं आ जाता। तो मेरे हिसाब से अगर आप मुझसे पूछें कि बियरिश, बियरिश या बुलिश में कोई एक ऑप्शन चूज़ करना है तो मेरे हिसाब से अभी मामला बुलिश ही कहूँगा, क्योंकि मैं अपना आउटलुक बियरिश तब तक चेंज नहीं करूंगा जब तक कि निफ्टी बैंक इस चैनल को तोड़ नहीं देता। फिलहाल के लिए दोस्तों काफ़ी समय के बाद ऐसा हुआ है कि एफ आई एस ने थोड़ी सी कम बाइंग करी। ऐसा नहीं उन्होंने बाइंग नहीं करी है, आज के दिन भी उन्होंने बाइंग ही करी है 61 करोड़ वर्थ ऑफ स्टॉक्स की, लेकिन डी आई एस की तरफ से बाइंग ज़्यादा हुई है, 2867 करोड़ की, 2867 करोड़ की बाइंग हुई है from the side of D I Is. तो F I S, D I S दोनों ने मिलकर आज के दिन नेट नेट अगर आप देखें तो बाइंग ही की है। अच्छा, अगर आप बैंक निफ्टी और निफ्टी 50 के, अ, ऑप्शन डेटा को देखें तो बैंक निफ्टी का जो पुट कॉल रेशियो चल रहा है वो है 0.64, मतलब call writing is more aggressive as compare to put writing. तो दोस्तों कॉल राइटिंग एग्रेसिव होने का मतलब सिंपल सी चीज़ है, अगर कॉल राइटिंग मोर एग्रेसिव है तो यहाँ से एक बेरिश आउटलुक निकल करके आ रहा है। लेकिन जैसा कि मैंने आपको बताया बेरिश आउटलुक मैं तब तक नहीं रखूँगा मेंटली तब तक नहीं रखूंगा जब तक कि ये लेवल ब्रीच नहीं होता, which is the parallel channel level. Overall अगर आप मुझसे पूछें तो संकेत बियरिश ही दिखाई पड़ रहे हैं, कॉल राइटिंग तो बहुत ही अग्रेसिव दिखाई पड़ रही है। अगर आप देखें किस लेवल्स पर कॉल राइटिंग हो रखी है तो 53,000 पे भी कॉल राइटिंग है, इनफैक्ट 52,500 पे भी, मतलब इन द मनी भी कॉल राइटिंग कर रखी है लोगों ने कि मार्केट यहाँ से गिरेगी। लेकिन पोजीशन जिस प्रकार से बन रखी है बहुत ही अग्रेसिव है और ऐसा लग रहा है कि प्रेशर आगे भी कंटिन्यू रहेगा। तो लेट्स होप, लेट्स होप कि 52,000 के लेवल्स ब्रीच ना हो, क्योंकि 52,000 गया तो मामला बहुत ही गंभीर हो जाएगा। वहीं पर अगर हम लोग बात करें निफ्टी 50 की, तो निफ्टी 50 में पुट कॉल रेशियो है 0.98, जो कि बताता है कि ना तो बुलिश और ना ही बियरिश आउटलुक है। जितनी पुट राइटिंग हो रखी है उतनी ही कॉल राइटिंग भी हो रखी है। बुल्स और बियर्स का पलड़ा बराबर का है। और इनफैक्ट अगर एट द मनी के बारे में बात करें तो एट द मनी पे भी थोड़ी सी कॉलर पुट राइटिंग हो रखी है, जो कि ये बताता है कि मार्केट को रेंज बाउंड रखने की पूरी की पूरी कोशिश कॉल राइटर्स और पुट राइटर्स दोनों के द्वारा की जाएगी, ताकि मार्केट रेंज में रहे और अल्टीमेटली जितना भी प्रीमियम है वो सारा का सारा डीके होकर के दोनों को बेनिफिट मिल सके। स्टॉक स्पेसिफिक न्यूज़ के बारे में बात करें दोस्तों तो पहला स्टॉक है लार्सन। अब दोस्तों लार्सन में बड़ी न्यूज़ ये है कि कंपनी को 10,000 से 15,000 करोड़ के ऑर्डर्स मिले हैं। बड़ा कॉन्ट्रैक्ट मिला है, बड़े कॉन्ट्रैक्ट मिलते चले जा रहे हैं। लेकिन अगर आप मुझसे पूछे एल एन टी भागा क्यों नहीं फिर, दोस्तों एल एन टी इसलिए नहीं भागा है क्योंकि एल एन टी में अगले आने वाले 5 सालों तक, मतलब जब एटलीस्ट जब तक बजट नहीं आ जाता तब तक की जितनी ग्रोथ है वो ऑलरेडी फैक्टर इन हो चुकी है कि एल एन टी को इतना इतना ऑर्डर मिलेगा, इतनी इतनी जगह ये रोड बनाएंगे, इतनी इतनी जगह ये, आ, मेट्रो बनाएंगे एंड सो ऑन। तो जो इनके प्राइस में जो वैल्यूएशन है, जो प्राइस में ग्रोथ है वो फैक्टर इन हो चुकी है। यही रीज़न है दोस्तों कि ये स्टॉक आपको उसी प्राइस से मिल रहा है जिस प्राइस पे ये स्टॉक 7 महीने पहले था। अगर आप देखें तो स्टॉक 3600 के प्राइस पे ट्रेड कर रहा है। 3600 के प्राइस पे स्टॉक पिछले साल दिसंबर के महीने में भी ट्रेड कर रहा था। 3500, 3600 के आसपास स्टॉक दिसंबर नवंबर के महीने में भी ट्रेड कर रहा था। तो पिछले 7 महीने से यह स्टॉक प्राइस करेक्शन नहीं बल्कि टाइम करेक्शन शो कर रहा है। तो अगर आप मुझसे पूछें क्या स्टॉक को बाय किया जा सकता है, तो दोस्तों जो स्टॉक कंसोलिडेट करता है वो स्टॉक एक स्ट्रेंथ को दर्शाता है। स्ट्रेंथ मतलब इसमें एक वैल्यू है, इसमें एक, आ, एक इनहेरेंट स्ट्रेंथ है जिसकी वजह से स्टॉक गिर नहीं रहा। बट हाँ, अगर आप सोच रहे हैं कि स्टॉक बाय करते ही आपके छूते ही ये भागना शुरू कर देगा, तो it's not going to happen like that, क्योंकि स्टॉक कितने दिन कंसोलिडेट करेगा इसकी कोई गारंटी नहीं है। हाँ, अगर आप ये जानना चाहते हैं कि सर तो फिर कब बाय किया जाए कि जब स्टॉक में एक अच्छा मोमेंटम दिखाई पड़े, तो वो लेवल है 3800। जिस दिन स्टॉक 3800 के लेवल्स को ब्रीच करेगा उसके बाद आप एक्सपेक्ट कर सकते हैं कि स्टॉक में मोमेंटम आएगा। This is as per my analysis goes. What is your view? You can let me know in the comments. Next होगा दोस्तों एचपीएल। अब एचपीएल में बड़ी न्यूज़ ये है कि कंपनी ने एमओयू साइन किया है गॉन्क्सी रैमवे टेक्नोलॉजीज के साथ for local manufacturing of relays in India. अब दोस्तों आपको तो मालूम ही है HPL electric is not just HPL electric. HPL electric इस समय एंकर को भी कंपटीशन दे रहा है, हेवल्स को भी कंपटीशन दे रहा है, इसके अलावा स्मार्ट मीटर्स भी बना रहा है, बहुत ही ज़बरदस्त ब्रांडिंग कर रहा है और नीचे के लेवल पे, डिस्ट्रीब्यूटर लेवल पे बहुत ही सही कायदे से अपने बिजनेस को एक्सपैंड कर रहा है। तो इनके कॉम्पिटिटर सिर्फ पॉली पॉलीकैब और हेवल्स ही नहीं है, इनके competitor smart meter making companies भी हैं। तो मेरे हिसाब से एक बहुत ही ज़बरदस्त बिजनेस है, बहुत ही ज़बरदस्त धंधा है। इनफैक्ट अगर आप स्टॉक के बारे में बात करें तो स्टॉक 400 के लेवल पे पिछले करीब तीन चार महीने से कंसोलिडेट भी कर रहा है। जैसे स्टॉक का 400 का लेवल आता है स्टॉक गिर जाता है, can you see it here. और अभी अभी दोस्तों आज के दिन ही स्टॉक ने इनफैक्ट एक अच्छे मोमेंटम से बाइंग दिखाना शुरू किया है। If you ask me, stock ने अपना रेजिस्टेंस ऑलरेडी ब्रीच कर दिया था, वहाँ से रिट्रेसमेंट भी कंप्लीट हो गया है और जहाँ तक मुझे लगता है दोस्तों स्टॉक में पॉजिटिव मोमेंटम आगे भी कंटिन्यू रहेगा। So great stock, great buy, great business. और अगर आप बहुत सेफ रहना चाहते हैं तो इस क्वार्टर के रिजल्ट का वेट कर लें और रिजल्ट के बाद इसमें इन्वेस्ट कर सकते हैं। लेकिन दोस्तों मेरा मानना यह है कि रिजल्ट वगैरह कुछ जो चोजन फ्यू हैं, प्रिविलेज लॉट हैं, उनको ऑलरेडी पता होता है। इसी कारण दोस्तों अगर अच्छे रिजल्ट आने होंगे स्टॉक ऑलरेडी भाग चुका होगा। नेक्स्ट स्टॉक है दोस्तों एम जी एल। अब एम जी एल में बड़ी न्यूज़ ये है कि एम जी एल ने कुछ प्राइसेस को बढ़ाया है। अब काफ़ी सारे लोग कह रहे थे सर एम जी एल में तो अच्छी तेज़ी होना शुरू हुई थी, आपने कहा था ब्रेकआउट लेवल 1500 का है, स्टॉक भागेगा। सो दोस्तों अगर स्टॉक ने 1500 के बाद ऑलमोस्ट अट्ठारह साढ़े अट्ठारह सौ के हाइज लगा दिए हैं तो which is almost twenty percent highs, बीस परसेंट रिटर्न ऑलरेडी दे चुका है। सिंपल चीज़ दोस्तों, जब कभी भी किसी स्टॉक को आप बाय करते हैं तो ऐसा अगर आप सोच रहे हैं कि मेरे बाय करते हैं मेरे छूते ही स्टॉक सीधे रॉकेट हो जाए और वहाँ से स्टॉक सीधे सीधे हंड्रेड परसेंट रिटर्न दे, तो ऐसा नहीं होता। स्टॉक के एक फेजेज हैं। अब दोस्तों चूंकि स्टॉक ने यहाँ से एक ब्रेकआउट दिया है तो यहाँ से स्टॉक रिट्रेस करेगा। You should be mentally prepared ये स्टॉक फिफ्टीन फिफ्टी सिक्सटीन हंड्रेड के लेवल्स तक रिट्रेस कर सकता है और रिट्रेस करता है अच्छी बात है, नहीं करता है तो और भी अच्छी बात है। बट हाँ, मेंटली हमें प्रिपेयर रहना चाहिए कि स्टॉक यहाँ से यहाँ तक का रिट्रेसमेंट शो कर सकता है प्रैक्टिकली। अब आज के दिन न्यूज़ आ रही है कि एम जी एल ने सी एन जी के प्राइसेस को बढ़ाया है बाय 1.5 रुपीज़ पर के जी और डोमेस्टिक पी एन जी के प्राइसेस को rupees one per square cubic metre जो भी whatever you may call it, तो इसके प्राइसेस को S C M rupees one पर एस सी एम बढ़ाया है इन एंड अराउंड मुंबई। और जो भी प्रेजेंटली जो प्राइसेस हो जाएंगे रिवाइज प्राइसेस तो सेवेंटी फाइव रुपीज़ पर के जी हो जाएंगे सी एन जी के and P N G prices will be rupees forty eight पर एस सी एम। तो ओवरऑल अगर आप मुझसे पूछें क्या है तो एक पॉजिटिव न्यूज़ है, it's a very very positive news, क्योंकि अगर आप देखें तो करीब तीन से चार परसेंट का इजाफा दिखाई पड़ रहा है हमको कंपनी के प्राइसेस में, स्टॉक के मतलब जो उन्होंने प्राइसेस बढ़ाए हैं which is, which is reasonably good और स्टॉक में वो चीज़ आपको दिखाई पड़नी चाहिए। बट अगर आप मुझसे पूछें टेक्निकली, टेक्निकली स्टॉक में यहाँ तक का रिट्रेसमेंट होने के बाद ही कोई फ्रेश अपसाइड की एक्सपेक्टेशन रखनी चाहिए। आज लाइफ इंश्योरेंस का भी डेटा आया था दोस्तों। लाइफ इंश्योरेंस में अगर आप देखें तो जो टॉप परफॉर्मर है वो एल आई सी दिखाई पड़ रहा है। अगर आप मुझसे पूछें अच्छा बुरा कुछ भी बोलें, लेकिन जो सबसे अच्छा परफॉर्मेंस दिखाई पड़ रहा है वो एल आई सी का दिखाई पड़ रहा है। अगर आप देखें तो वो एल आई सी में ये देखो eight percent H D F C life का प्रीमियम एट परसेंट अप है, आई सी आई सी प्रूडेंशियल चौदह परसेंट ऊपर है, मैक्स लाइफ डाउन है छः percent, S B I life बाईस परसेंट ऊपर है। अच्छा, एस बी आई लाइफ का भी ठीक ठाक है, एल आई सी का थर्टीन पॉइंट सिक्स परसेंट है। वहीं ए पी के ग्रोथ के बारे में बात करें, सभी ने अच्छा परफॉर्म किया है। सबसे लीड कर रहा है H D F C life 25.5%, उसके बाद एल आई सी का नंबर है 20.8%, ठीक है। तो अगर हम लोग ओवरऑल प्रीमियम के बारे में बात करें तो दो परफॉर्मर ज़्यादा बढ़िया हैं, S B I life, L I C. और यहाँ पर दो के बारे, ए पी के बारे में बात करें तो दो परफॉर्मर टॉप हैं, H D F C life 25.5% and L I C 20.8%। Retail A P E के बारे में बात करें तो सबसे बढ़िया performance H D F C life में है 32.6%, और उसके बाद जो सेकंड बेस्ट परफॉर्मर है that is I C I C I Prudential 27.8%। तो यहाँ पर अगर आप नेट नेट देखें, ओवरऑल अगर आप देखें तो H D F C life and L I C are the only two companies जो कि, अ, टॉप टू परफॉर्मर्स रहे हैं in the, uh, in the life insurance business, जो अपडेट आया है। और जो सबसे अंडर परफॉर्मर रहा है वो है जिसमें एक भी टिक नहीं लगा है, वो है Max Life. So H D F C life को लेकर के दोस्तों मैं तो, अ, ज़्यादा पॉजिटिव, ज़्यादा एग्रेसिव नहीं रहता हूँ। इनफैक्ट मैं किसी भी लाइफ इंश्योरेंस बिजनेस को लेकर के बहुत ज़्यादा एग्रेसिव नहीं रहता हूँ, क्योंकि लाइफ इंश्योरेंस का जो बिजनेस है वो महीने दो महीने की सप्लाई नहीं है, ये लाइफ टाइम की सप्लाई है, ज़िंदगी के साथ भी और ज़िंदगी के बाद भी। तो इंश्योरेंस के बिजनेस में आप सोच रहे हैं कि मैं इंश्योरेंस का स्टॉक लूँ और वो अगले महीने 10%, 20%, 25% भाग जाए, doesn't happen that way. Insurance businesses are working on a very very wafer thin margins. चूँकि वेफर थिन मार्जिन्स पे काम करते हैं तो उसमें समय लगता है उनकी प्रॉफिटेबिलिटी को ग्रो होने में, स्पेशली अगर वो stocks अभी पिछले छः महीने पहले ऑलरेडी डबल हो चुके हों। अब मैं एल आई सी के बारे में बात करता हूँ दोस्तों। एल आई सी का स्टॉक ट्रेड कर रहा था नवंबर दिसंबर में somewhere close to 600। Can you see it here? Stock ने, अ, ऑलमोस्ट क्लोज टू 1200 के हाइज लगाए हैं, 1160, 1180 के। तो स्टॉक ऑलरेडी टू एक्स हो चुका है इन लास्ट सिक्स मंथ्स। तो दोस्तों यहाँ पर क्या होगा, यहाँ पर टाइम करेक्शन होगा जो कि अभी स्टॉक में हो रहा है। टाइम करेक्शन थोड़ा सा और भी चल सकता है, हो सकता है कि 10 15 20 दिन और लगे। नीचे गिरने के चांसेस थोड़े से कम हैं क्योंकि परफॉर्मेंस अच्छी है, प्रॉफिटेबल कंपनी है, लॉस मेकिंग कंपनी नहीं है। और अगर ये लेवल ब्रेकआउट करता है तो यहाँ से एक सॉलिड अपसाइड की एक्सपेक्टेशन दिखाई पड़ रही है। सो इस स्टॉक को भी आप स्टडी कर सकते हैं, लेकिन जब भी ध्यान रखें इंश्योरेंस के धंधे में अगर आप इन्वेस्ट कर रहे हो, पेशेंस चाहिए। वॉरेन बफे टाइप का आदमी होना चाहिए। बर्कशायर हैथवे के जो ओनर हैं, जो, अ, वॉरेन बफे जी, वो बर्कशायर हैथवे जो कंपनी है वो इंश्योरेंस कंपनी है। तो उस तरह का पेशेंस चाहिए, तभी आप बड़ा पैसा बना सकेंगे। तो दोस्तों इसके अलावा वीडियो पसंद आए do not forget to smash the like button. और इंश्योरेंस के बारे में जानना चाहते हो, टर्म इंश्योरेंस और हेल्थ इंश्योरेंस के बारे में जानना चाहते हो, अभी तक टर्म इंश्योरेंस हेल्थ इंश्योरेंस लिया नहीं है क्योंकि आपको उसके बारे में पता नहीं है, तो must watch these two videos, they are going to be extremely big help to you. Thank you so very much, bye for now.